नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनीष भारती, आपका मैं संस्कृति आईएएस प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूं। साथियों, हम सभी अपने पैर के सेहत का ख्याल रखने के लिए जूता चप्पल पहनते हैं। आप दुकान पे जब भी जूता या चप्पल खरीदने जाते होंगे तो आप किन बातों का ध्यान रखते होंगे? आप दुकानदार से क्या कहते होंगे? आप अपने पैर का नंबर बताते होंगे, या दुकानदार आपसे पूछता होगा कि सर या मैम आप कितने नंबर का शूज़ पहनते हैं या स्लीपर पहनते हैं, और आप एक नंबर बताते होंगे। जैसे कि आप बताते होंगे कि मुझे आठ नंबर का शूज़ चाहिए, है ना, या आप बताते होंगे कि मुझे छः नंबर का सैंडल चाहिए, कुछ भी ऐसा, और उसके हिसाब से ही वो फिर आपको शूज़ देता होगा। ठीक है, अब यहाँ पर कभी आपने गौर किया है कि ये शूज़ का जो नंबर है, क्या वह नंबर भारतीय है? यानी कि भारतीय कहने का तात्पर्य है कि भारत के लोगों के हिसाब से वो नंबर तैयार किया गया है। इसका जवाब है नहीं। जब भी आप शूज पहनने जाते हैं तो दरअसल आप जो नंबर बोल रहे हैं वह नंबर आपके पैर का नहीं होता है। वह नंबर जो होता है वह अमेरिकी लोगों के पैर का होता है, या फिर ब्रिटेन के लोगों का पैर के होता है, या फिर फ्रांस के लोगों के पैर का होता है, या फिर जापान के लोगों के पैर का होता है। ये जो तीन चार कंट्री का मैंने नाम लिया, दरअसल भारत में जो शूज का नंबर चलता है, Footwear Sizing System जो भारत में चलता है, वह इसी चार कंट्री के आता है। यानी कि वह यूएसए का आता है, वह ब्रिटेन का आता है, यूके का, दूसरा हो गया, और तीसरा फ्रांस का, और चौथा जापान का। ये चार तरह का चलता है। ठीक है, लेकिन भारत का अपना क्यों नहीं, जबकि इस देश में इतनी विविधता है। अगर आप देखेंगे नॉर्थ इंडिया में रहने वाले लोग जो हैं उनके पैरों का आकार प्रकार देखेंगे तो उन लोगों से पूरी तरह से अलग है जो कि नॉर्थ ईस्ट में रहते हैं, जो कि असम में रहते हैं, अरुणाचल प्रदेश में रहते हैं, मिजोरम में रहते हैं, मेघालय में, त्रिपुरा में रहते हैं, वहां से बिल्कुल अलग दिखेगा आपको। ठीक ऐसा है कि जो कश्मीर में रह रहे हैं उनके पैर का आकार प्रकार आप देखें उन लोगों की अपेक्षा बिल्कुल अलग दिखेगा जो कि तमिलनाडु में रह रहे हैं। जो गुजरात में रह रहे हैं उनके पैरों का आकार प्रकार आपको उड़ीसा में रह रहे लोगों से अलग दिखेगा। यानी कि हमारे यहाँ जो पैरों का आकार प्रकार है लोगों का, उसमें काफी ज्यादा जो है अंतराल देखा जाता है, उसमें विविधता देखा जा सकता है, ऐसा आप कह सकते हैं। जैसे नॉर्थ ईस्ट के लोग जो होते हैं उनके पैर का आकार प्रकार देखेंगे वह छोटा होगा अपेक्षाकृत जो कि साउथ इंडियन के लोग होंगे या फिर नॉर्थ में रहने वाले लोग होंगे। ठीक है, किन्हीं के पैर की चौड़ाई जो है आपको अधिक देखने को मिलेगी, किन्हीं की पैर की चौड़ाई कम देखने को मिलेगी। तो हम लोग जो शूज पहनते हैं वह यूएसए का होता है, यूके का होता है, फ्रांस का होता है या फिर जापान का होता है। लेकिन यही बातें अब कही जाती रही। अच्छा, इस मुद्दा से जुड़ा हुआ क्या मसला है? एक मसला तो यह है कि इसका भारतीयकरण किया जाए, यानी कि भारतीयकरण कहने का तात्पर्य है कि भारत के लोगों की जो जरूरत है उसके हिसाब से चीजें तैयार की जाए।
ठीक है, अब दूसरी बात क्या है कि यह मुद्दा सेहत से जुड़ा हुआ है, स्वास्थ्य से जुड़ा हुआ है। ठीक है, हमारे पैरों की देखभाल जो हम करते हैं वो उसका असर कहीं ना कहीं हमारे पूरे शरीर पे पड़ता है, नर्वस सिस्टम पे पड़ता है। तो सही आकार प्रकार का जूता चप्पल हमें पहनना चाहिए, कौन सा सही हो सकता है, इन सब चीजों को लेकर के एक सर्वे किया गया और उस सर्वे के आधार पर कुछ बातें कही जा रही है, उस पर हम विस्तार से चर्चा कर लेते हैं। New shoe sizing system proposed for Indians, what is Bha and the need for it. Bha ये जो देख रहे हैं दरअसल ये शॉर्ट फॉर्म है किसका, भारत का। तो अब जो है आप जो ये पहनने वाले हैं, अभी जो कुछ दिनों बाद जब ये सब लागू हो जाएगा, कहा जा रहा है कि कुछ ही समय बाद जो है ये नंबर सिस्टम अब लागू हो जाएगा, साइज का नंबर। तो अगर ये स्थिति हो जाती है तो अब जब आप जूता चप्पल खरीदने जाएंगे वह यूके यूएस का नहीं बल्कि भा का आप करने वाले हैं। इसको लेकर के अभी रिसेंट एक सर्वे किया गया है, उस मुद्दे पर हम चर्चा करते हैं। हाल ही में भारतीयों के पैर के आकार जानने के लिए सर्वेक्षण किया गया। दो तीन साल से यह सर्वेक्षण चल रहा था, अब इसके रिजल्ट जो है वह सामने आ गया है। यह सर्वेक्षण फुटवियर के लिए भारतीय आकार प्रणाली विकसित करने के लिए किया गया है। अब इस सर्वेक्षण को किया किसने है? इस सर्वेक्षण को किया है Council of Scientific and Industrial Research, Central Leather Research Institute यानी कि सी एस I R और सी एल आर आई के द्वारा, दोनों ने संयुक्त रूप से किया है और ये केंद्रीय वाणिज्य मंत्रालय के अंतर्गत आता है। भा साइजिंग प्रणाली का लक्ष्य भारतीयों की जरूरतों को पूरा करने हेतु, और दूसरा ये जो विदेशी साइजिंग सिस्टम हमारे पास है यानी कि जो यूएसए का है, जो यूके का है, उसको प्रतिस्थापित करने के लिए भी किया जा रहा है। बाह्य साइजिंग प्रणाली को जैसा मैंने कहा था कि भारत इसका मतलब है और ये भारतीय जो फुटवेयर सिस्टम होने वाला है उसको ये प्रदर्शित करेगा। जैसे कि अमेरिका के लिए यूएस होता है, ब्रिटेन के लिए यूके होता है। ठीक है, तो जब भी अब आगे से जाएंगे आप तो ये कलेक्शन जब आप लेंगे जूते चप्पल का तो आपको इसके हिसाब से ही वहां पर बात करनी पड़ेगी। अच्छा, अब ये जो भा प्रणाली तैयार किया गया है इसके अंतर्गत आठ फुटवेयर आकार प्रस्तावित है। अब ये आठ फुटवेयर आकार जो है यह आयु के हिसाब से तय किया गया है, उम्र के हिसाब से, लोगों के उम्र के हिसाब से। ये आठ यहां पर प्रकार आप देख रहे हैं। पहला जो है शिशु के लिए, शिशु को रखा गया है जीरो से एक वर्ष में। ठीक है, अगर किसी शिशु के लिए यानी कि कोई बच्चा है जिसका जिसकी उम्र जो है जीरो से एक साल यानी एक साल से कम का है, बारह महीना तक का है, उस बच्चे को भी जूते चप्पल की जरूरत पड़ेगा, एकदम बिल्कुल छोटा छोटा सा होगा, तो उसके लिए भी यहाँ पर तैयार किया गया है, साइजिंग सिस्टम दिया गया है। और शिशु अगर एक से तीन वर्ष तक है उसके लिए भी है।
छोटे बच्चे चार से छह वर्ष तक के लिए और बच्चे यानी कि छोटे बच्चे से जब ऊपर हो जाएंगे सात से ग्यारह वर्ष तक के लिए उनके लिए भी, लड़कियों के लिए बारह से तेरह वर्ष और लड़के के लिए बारह से चौदह वर्ष का रखा गया है। महिलाएं जो है चौदह वर्ष और उससे अधिक और पुरुष जो है पंद्रह वर्ष और उससे अधिक। ये पूरा एक तरह से ये सिस्टम तय किया गया है। ये आठ फुटवियर आकार जो है वह प्रणाली विकसित करने की बात की गई है। भाप प्रणाली के अंतर्गत निर्मित फुटवेयर देश की लगभग पचासी फीसदी आबादी को सही फिटिंग और पैरों को अधिक आराम देने वाला बनेगा। अभी जो आप जूते पहनते होंगे, आप चप्पल पहनते होंगे, यह आपके पैर में बहुत सुटेबल नहीं होता होगा। आपकी शिकायत रहती होगी कि मैंने जो जूता खरीदा है वह या तो बहुत ज़्यादा टाइट हो रहा है, उसकी फिटिंग बहुत अच्छी नहीं है, या फिर वो ढीला हो रहा है। ठीक है, आपके पैरों के लिए बहुत आरामदायक महसूस नहीं होता होगा। इसकी वजह यही है। कभी इसकी वजह आपने सोचा है? इसकी वजह यही है कि वह आपके पैरों के हिसाब से बना ही नहीं है। अब जब कोई चीज आपके हिसाब से बना ही नहीं है और आप उसका उपयोग कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है वह आपको कैसे सही आएगा और इसका असर आपके स्वास्थ्य पर भी पड़ेगा। जैसे कि मैं एक आपको उदाहरण से बताऊं, देखिए ये इस पैर को देखिए, अब इस पैर की चौड़ाई पर ध्यान दीजिए। ठीक है, अब जान पड़ता है कि यह पैर जो है वह किसी यूरोपीय व्यक्ति का है, या तो ब्रिटेन का व्यक्ति हो सकता है, चलिए फ्रांस का हो सकता है, या फिर अब मान के चलते अमेरिकन कोई होगा, यूएसए का। अब यहां पर देखेंगे तो इसकी चौड़ाई जो है वह कम है अपेक्षाकृत कोई भारतीय व्यक्ति यदि रहता है उसके मुकाबले में। अगर कोई इंडियन होगा तो उसके पैर की चौड़ाई जो है इससे थोड़ा ज्यादा हो जाएगा। ठीक है, इंडियन में भी जो नॉर्थ ईस्ट के होने वाले लोग होंगे उनके पैर की चौड़ाई जो है इससे भी कम हो जाएगा थोड़ा सा। अब जब इस आधार पर चीजें बदल रही है तो आपको यहां पर ध्यान रखना पड़ेगा, फुटवेयर साइजिंग प्रणाली जो विकसित किया जाएगा उसमें इन चीजों को ध्यान रखना होता है और ये बातें इंडियन के अकॉर्डिंग नहीं किया गया। ठीक है, और इसी का परिणाम हो रहा है कि बहुत सारे भारतीय लोगों की ये शिकायत रहती है कि इसका असर जो है उनके सेहत पर भी पड़ रहा है। ठीक है, तो इस बार ये कोशिश किया गया है और इस पर अब जल्द ही लागू इसे किया जा सकता है। ये सर्वे कैसे क्या हुआ इसे देखिए। सर्वे जो है दिसंबर 2021 से मार्च 2022 के बीच में किया गया। भारत के पांच भौगोलिक क्षेत्रों में 79 प्लेसेस को चुना गया। ध्यान रखना है, पांच भौगोलिक स्थान। मैंने पहले ही कहा था कि भारत में विविधता पाई जा रही है अगर नस्ल की बात करें तो। ठीक है, चाहे आप देखें नॉर्थ ईस्ट के लोगों को देखें, आप वेस्टर्न पार्ट के जो लोग हैं उनको देखें, आप साउथ इंडिया में रहने वाले लोगों को देखें, नॉर्थ वाले लोगों को देखें जो मध्य भारत में रहते हैं, तो पांच भागों में इसे विभक्त किया गया और 79 प्लेसेस को चुना गया अलग-अलग जगह पर। ठीक है, इन स्थानों से एक लाख एक हजार आठ सौ अस्सी लोगों को इस सर्वे में शामिल किया गया। शामिल करने का मतलब है उनके पैर का साइज मापा गया कि क्या उनका साइज है। इस सर्वे में एक औसत भारतीय पैर के आकार, आयाम और संरचना को समझने का प्रयास किया गया। इसके अलावा जो सबसे अहम बात इसमें है वह यह है कि थ्री डी फुट स्कैनिंग मशीन का उपयोग किया गया है। अब यहां पर समझिए, ये three D foot scanning machine क्या होता है। ये मशीन आप देख रहे हैं यहां वाला, ये मशीन, इसके अंदर क्या होता है कि कोई व्यक्ति खड़ा हो जाता है। जैसे देखिए यहां पर, तो इस मशीन को समझिए, इसमें क्या होगा, व्यक्ति दोनों पैर दे करके इसमें ये पैर रखने का जगह है, इसमें खड़ा हो जाएगा। तो यहां पर ये देख लीजिए, ये इसी पे खड़ा है। अब इसका क्या होगा कि पूरी तरह से थ्री डी फुट स्कैनिंग होगा इस मशीन के द्वारा। और यहां पर ये सिस्टम देख रहे हैं, इस सिस्टम पर सब कुछ पता चलेगा। जैसे कि मैं आपको उदाहरण देके समझाता हूं, आप रिलेट कर पाएंगे। आप आधार कार्ड अपना बनवाने गए होंगे तो आपके अंगूठे का लिया होगा उसने, ठीक है, चेहरे का लिया होगा, आई का। तो आप देखते होंगे एक व्यक्ति सिस्टम लेकर के बगल में बैठा रहता है, वो बताते रहता है कि नहीं फिर से अंगूठा लगाइए। ये सब आप बराबर करते होंगे इस कामों को। जब आप एग्जाम देने कई जगह जाते होंगे तब भी इन चीज़ों को आपको आपने रूबरू हुआ होगा। कुछ ऐसा ही यहाँ पर भी किया जा रहा है। ये थ्री डी फुट स्कैनिंग होगा। ये इसलिए किया जाता है ताकि परफेक्ट हो सके, आपका जो, जो फुटवेयर साइजिंग है वो पूरी तरह से सही हो सके। ये मशीन यहाँ पर आप देख रहे हैं और इस मशीन का इसमें प्रयोग किया गया है, यानी कि लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है इस सर्वे में। सर्वे के अनुसार भारतीयों के पैर का आकार जो है उसमें औसत वृद्धि देखा गया है। अब देखिए, अब चूंकि भारत के हिसाब से चीजें तैयार किया जा रहा है तो उसमें देखा गया है कि इसमें औसत वृद्धि हो रहा है। अब जब यूएसए में बन रहा है तो वे तो इस चीज को नहीं देख रहे हैं, वे भारतीय लोगों के इस हिसाब को नहीं समझ रहे हैं, वे जो अपने यहाँ के उनके नागरिक हैं, यूएसए के हैं, उसके हिसाब से चीजों को तैयार करके भारत में उसका सप्लाई करते हैं। अगर देखिए यहाँ पर भारतीय लोगों के पैरों के आकार में औसत वृद्धि देखी गई है तो इसमें भी फिर डिफरेंशिएट किया गया है। कैसे? तो महिला के पैरों में और पुरुष के पैरों में। भारतीय महिला के पैर के आकार में अधिकतम वृद्धि 11 वर्ष की उम्र तक देखा जाता है। वहीं पुरुषों की अगर बात करें तो यह वृद्धि 15 से 16 वर्ष तक की उम्र तक देखा जाता है। इस सर्वे के अनुसार भारतीयों के पैर का आकार यूरोपीय और अमेरिकी लोगों के पैर से अगर तुलनात्मक ढंग से देखें तो अधिक चौड़ा होता है, जो कि मैं पहले भी आपको तुलना करके बता दिया था। भारतीय फुटवेयर साइजिंग सिस्टम की आवश्यकता क्यों पड़ी, सबसे अहम प्रश्न यही है। देखिए, अंग्रेजों ने स्वतंत्रता से पूर्व भारत में यूके फुटवेयर साइजिंग सिस्टम को लागू किया था। अब ये सिस्टम जो है वो भारतीयों के लिए फिट नहीं है, लेकिन उस वक्त और कोई विकल्प नहीं था। ब्रिटिश हुकूमत था और फिर ब्रिटिश हुकूमत ने क्या किया कि जो चीज यूके में होता था वही भारतीयों में पर लागू कर दिया, बिना सोचे समझे, बिना मेजरमेंट किए हुए।
और तब से लेकर के अभी तक हम उस चीज़ को झेले जा रहे हैं। इसके बाद बहुत सारी कंपनियां आई, नब्बे के दशक में एलपीजी हुआ, ग्लोबलाइजेशन का दौर आया, तो फिर यूएसए का यहाँ पर जो Footwear Sizing System आ गया। जो हमारे यहाँ चूंकि मैंने कहा नॉर्थ ईस्ट के लोग हैं उनके लिए क्या हुआ, जापानीज सिस्टम आ गया, जापान का फुट साइजिंग जो आप कह सकते Footwear Sizing System आया। तो इन सब चीज़ों के वजह से क्या हुआ कि हमारे जो लोग हैं उनके हिसाब से चीज़ें फिट नहीं हुई। इसमें भारतीय महिला का अगर देखेंगे तो चार से छः साइज के जूते और पुरुषों के लिए पाँच से ग्यारह साइज के जूते बनाए जाते हैं। भारतीय लोगों की पैरों की संरचना, आकार, आयाम संबंधी डेटा की कमी होने से भारतीय प्रणाली विकसित नहीं की जा सकी थी, क्योंकि इस बात को लेकर के कभी काम ही नहीं हुआ था, सर्वे किया ही नहीं गया था। वर्तमान में जूते के आकार को मापने के लिए भारतीय मानक यूरोपीय और फ्रांसीसी मानकों पर आधारित है। ठीक है, यानी कि मैंने पहले भी कहा यूरोपीय और फ्रांसीसी मानक जो है उसके आधार पर हमने ये काम किया है। भारत में फुटवेयर के लिए स्वदेशी आकार प्रणाली विकसित करने से फुटवेयर भारतीय उपभोक्ताओं की विशिष्ट आवश्यकताओं के अनुरूप होगा। अब विशिष्ट आवश्यकता कहने का तात्पर्य है कि हमारी जो जरूरत है, पांच भागों में, पांच रीजन में पूरे भारत को बांट दिया गया और उसके लिहाज से ये तय किया गया है। तो यहाँ पर पैरों के बेहतर स्वास्थ्य के लिए और अधिक आरामदायक, क्योंकि इसका सीधा संबंध हमारे पूरे शरीर से होता है पैरों का। अगर पैरों को आरामदायक स्थिति में हम नहीं रखेंगे तो विभिन्न तरह की समस्याएं हो सकता है, नर्वस सिस्टम तक की चीजें जो है उससे रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकता है, बहुत सारे लोगों को लकवा तक मार सकता है। इसीलिए इन चीजों पर ध्यान दिया गया। अच्छा, एक बात ये समझिए, यदि यहाँ पर Indian footwear sizing system होता है तो इसका फायदा सिर्फ इंडिया को नहीं होगा, इसका फायदा आपको साउथ एशिया के लोगों में भी देखने को मिलेगा। पाकिस्तान के लोगों के भी जो पैर का आकार प्रकार है लगभग भारतीय लोगों के जैसा है। अगर मान लीजिए चूंकि नॉर्थ ईस्ट में रहने वाले लोग जो हैं उनका मेजरमेंट किया गया है, तो जो लोग भूटान के हैं, नेपाल के हैं, उनका भी लगभग काम इससे चल जाएगा, म्यांमार का काम इससे चल जाएगा, बांग्लादेश का काम इससे चल जाएगा, इसके अलावा मालदीव, श्रीलंका का काम चल जाएगा। तो आप समझ सकते हैं कि एक नई तरह की जो ये सिस्टम है इसका पूरा फायदा जो है वह साउथ एशिया को होने वाला है और साउथ एशिया की सेहत के लिए हिसाब से भी अच्छा होगा। अब भारत का फुटवेयर मार्केट पर एक नज़र डालते हैं कि अगर इस तरह की चीज़ें होता है तो फुटवेयर का जो मार्केट है उसका जो स्ट्रक्चर है उस पर क्या असर पड़ने वाला है और क्यों कहा जा रहा है कि यह भारतीयकरण जब इसका होगा तो भारतीय लोगों के लिए और यहाँ के मार्केट के लिए यह बेहतर होने वाला है। देखिए, अगर आप ओवरव्यू इसका देखें ना तो वर्ल्ड बैंक का एक डेटा है और उस डेटा के आधार पर कह, कहा जा रहा है कि यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर अगर भारत देखेंगे फुटवेयर के हिसाब से तो वो दूसरे नंबर पे है। तो पहले नंबर पे कौन है? वह चाइना है। चाइना जो है 55.8% ये प्रोड्यूस कर रहा है और इंडिया जो है 10.7% करता है। अगर मार्केट साइज देखेंगे 2019 के आधार पर तो 10.6 बिलियन अमेरिकी डॉलर का इसका रहा है। तो इसके हिसाब से ये कहा जा सकता है कि ये मार्केट जो है बहुत बड़ा है। इसमें अगर रोजगार की बात किया जाए तो 2 मिलियन से अधिक लोग जो है इस क्षेत्र में रोजगार प्राप्त कर रहे हैं। और जब इस तरह का नया सिस्टम आएगा तो जाहिर सी बात है इसमें और रोजगार बढ़ने की संभावना बताई जा रही है। Footwear market growth in India अगर आप देखेंगे बिलियन में तो आपको ये लगातार जो है वह तेजी से बढ़ता हुआ दिखेगा और यह 11% से अधिक रफ्तार से आपको यह देखने को मिलेगा पर ईयर के अकॉर्डिंग आप यहां पर देख लीजिए। इसके अलावा अगर मार्केट सेगमेंटेशन पे हम ध्यान देते हैं तो टेक्सटाइल के को लेकर के बात करते हैं, और उसके बाद एथलेटिक को लेकर के बात करते हैं, यूजर को लेकर के बात करेंगे तो आप इसमें चिल्ड्रेन आ जाएगा, मैन आएगा और वुमेन इसमें शामिल किया जाएगा। किस किस मटेरियल से तैयार हो रहा है तो सिंथेटिक भी हो सकता है और लेदर भी हो सकता है। और अगर आप यहाँ पर देखेंगे चैनल को लेकर के तो फिर मतलब उपभोक्ता तक कैसे पहुंचाया जाएगा, तो एक तो मामला रिटेल का है, दूसरा मामला ऑनलाइन हो सकता है। ये जो ई कॉमर्स कंपनियां होती है जैसे कि अमेजन हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, इस सब के माध्यम से भी आप इस चीज़ को परचेज करते ही रहते हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे कि किस तरह के मार्केट ने कितना परसेंट लिया है तो आप देखेंगे टेक्सटाइल एंड अदर्स का 46% है, लेदर का 42% है और एथलेटिक का यहाँ पर देखेंगे तो 13% तक है। ये इंडियन मार्केट के बारे में आपको बताया जा रहा है। यहाँ पर देखिए यदि रीजनल एनालिसिस किया जाएगा 2022 का परसेंटेज के हिसाब से तो ईस्ट इंडिया का स्थिति अगर आप देखेंगे यहाँ पर, ये देखिए ये कलर जो है ईस्ट इंडिया को दिखाता है। इसके अलावा वेस्ट इंडिया यहाँ पर दिखाता है, नॉर्थ इंडिया की स्थिति जो है ये कलर दिखा रहा है और साउथ इंडिया का स्थिति जो है आपको ये येलो वाला दिखा रहा है। ठीक है, उसके आधार पर यहाँ पर देखिए कि कहाँ पर लेदर ज्यादा इस्तेमाल हो रहा है, कहाँ पर नॉन लेदर जहां पर इस्तेमाल हो रहा है, तो इस हिसाब से ये चीजें आपको पता चल जाएगा। अगर की प्लेयर्स की बात करें, कौन सी प्रमुख कंपनियां हैं इस फील्ड में इंडियन मार्केट में, तो आपको बाटा, मेट्रो, इसके अलावा बहुत सारे खादिम्स वगैरह जानते हैं आप, बहुत सारी चीजें, बहुत सारे अलग अलग ब्रांड के जूते जो है वो आप परचेज करते होंगे। तो कुल मिलाकर के ये देखा जा रहा है कि यदि ये जो new footwear sizing system India में आता है तो एक तो फायदा क्या होगा कि भारतीय उपभोक्ताओं को इसका सीधा लाभ मिलने वाला है। इसका एक तो भारतीयकरण किया जाएगा और रिप्लेस कर दिया जाएगा, जो फॉरेन Footwear सिस्टम है उसे हम इसे रिप्लेस कर पाएंगे, हम अपनी जरूरत के हिसाब से ही चीजें डेवलप कर पाएंगे और इसका सीधा सीधा फायदा जो है इंडियन फुटवेयर मार्केट को होने वाला है। और इसका एक और लाभ होगा कि साउथ एशिया के अन्य देशों में भी इसका लाभ देखने को मिल सकता है। तो ये पूरा डिबेट था, इस पर एक प्रश्न है जो कि प्रीलिम्स के स्तर का है और इस प्रश्न में देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है। ठीक है, जैसे मैंने कहा यूएसए का था, यूके का यूके एक टर्म दिया गया, ऐसे ही भारत को लेकर के BHA system कहा गया, भा, ठीक है। तो भा प्रणाली से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से सही कथन का चयन कीजिए। यह Footwear Sizing System से संबंधित है। इसे भारतीय लोगों के फुटवेयर साइजिंग के लिए विकसित किया गया है। इस प्रणाली को council of scientific and industrial research ने विकसित किया है। सभी कथन सही हैं। ये चार विकल्प है, आपको जो भी विकल्प सही लगे उसका चयन करके कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिखिए। आप इस विषय में क्या सोचते हैं? क्या आपको भी बेहद दिलचस्प लगा जब आपने ये टॉपिक सुना, जब आप इसे पढ़ेंगे? अब आप क्या, आपको करना क्या है, गूगल पे जाइएगा, इसके विषय में और थोड़ा सा रिसर्च कीजिएगा, आपको बहुत दिलचस्प ये जानकारी मिलेगा कि क्यों जरूरी है अपना इसका स्वदेशीकरण करना, क्यों जरूरी है, भा प्रणाली की क्या आवश्यकता है। आप इस विषय में क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर लिख करके बताइए। इस लेक्चर में इतना ही रखते हैं, किसी दूसरे लेक्चर में किसी दूसरे मुद्दे के साथ आपसे मुलाकात होगी। अपना बेहद ख्याल रखिए। Thank you.